हाई फ्रेंज गूर्णिंग स्वागत है आपका आईपी सोलूसन में देखिए बीपी एसी सहायक के लिए जेनरल साइंस समान अभी घ्यान का यह हमारा चौथा भाग है तीन पार्ट पहले यह अप्लोड कर दिया गया है तो यह चौथे भाग में हम लोग केमेस्ट्री से सम् पूछे जाएंगे तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दिजेगा और दोस्तों के साथी से शेयर विक जरूर कर दिजेगा और आप लोग कमेंट में अपना स्कोर जरूर बताएगा कि आपने कितना सही किया और कितना गलत किया तो चलिए सुरू क पहले आपको बता दू कि एक्जाम तक चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा लिंक आपको डिस्क्रिप्सन बोक्स मिल जाएगा ये हमारा ही चैनल है जिसमें अलग-अलग फैकल्टी के द्वारा तैयारी करवाई जा रही है अलग-अलग एक्जामिनेशन की और आप मुझे अनकेडमी पे भी फॉलो जरूर किजेगा मैं अनकेडमी पे अभी modern history पढ़ा रहा हूं बिपीएसी एस्पेसल बिपीएसी एसेस्टेंट के लिए और बिहार करंट अफेर भी हमारा यहां पर चल रहा है तो आप यहां पर मुझे फॉलो जरूर किजेगा यहां यहां पर बिपीएसी एसेस्टेंट के लिए बहुत ही ज्यादा वीडियो अपलोड किया जा रहा है कल ही यहां पर दस से बारा वीडियो अपलोड किया गया था पहला प्रस्ण क्या है इस वीडियो का पदार्थ का परमानु सिधान्त निम्न में से किसके द्वारा दिया थ था किस ने परमानु सिधान दिया है पदार्थ का परमानु सिधान एटम थियोरी किस ने दिया है एटॉमिक थियोरी यह पुचा जा रहा है देखिए इसका से अंसर है option B John Dalton ओके देखिए लेकिन इनके थियोरी में भी थोड़ा सा बाद में संसोधन किया गया और कहा यह गय परमानु को भी फिर बाद में तोड़ा गया यहां परमानु के पुचा जानते है देखिए इसका से अंसर है ए लेगेटिव चार्जज होता है जबकि यह neutron जो है, ओ而 neutral होता है, इस पे कोई चार्ज नहीं होता है electron पर मानूज के चारों और move करते रहता है और patron और neutron यह नाभिक में होते हैं electron का विरोधिकन है, electron का विरोधिकन इन में से कौन सा है देखे इसका सही जो answer है, ओक्रिचन ओप्जिट्रोन positron electron का विरोधिकन है क्योंकि ये समान दरब्मान और समान आवेस रखते है समान ये आवेस भी रखता है और दरब्मान भी ये बराबर रखता है तो इसलिए इसे electron का विरोधिकन कहा जाता है निम्न में से किसका परमानू करमांग magnesium से अधिक है Magnesium से अधिक परमानू करमांग इन में से किसका है देखे इसका से अंसर है Option D Aluminium का Aluminium का अगर हम बात करें तो 13 है जबकि Magnesium का 12 है किसी तत्व के परमानू जिनके भीन भीन परमानू भार होते हैं कहलाते है किसी तत्व के पर्मानु जिनके अलग अलग पर्मानु भार होते हैं ओ क्या कहलाते हैं देखे इसका से अंसर है option B समस्थानिक option B इसका से अंसर होगा समस्थानिक नेक्श है यदि hydrogen के प्रथम कक्षक की तरिजया R है तो hydrogen के एनवे कक्षक की तरिजया क्या होगी बहुत ही ज़्यादा और देखिए यह जो है आपको यहाँ पे बनाना होगा कि कैसे जो है निकाला जाता है तरीजिया कैसे निकाला जाता है तो इसका answer मैं आपको बता देता हूँ इसका answer होगा option a rn square ओके rn square इसका say answer होगा hydrogen के n में कक्चक किते रिजिया rn बराबर r into n square होता है परमानु कक्चक किनको कहा जाता है यह पूछा जा रहा है देखिए इसका answer है electron की बिक्तिय कक्चा पोट्रोन की खोज किसने की देखिए यहां पे काफे लोग confuse करते हैं कोई कोई करते है गौल्ड स्टीन और कोई कोई करते है रदर पोड अब इसमें भी answer बताना मुश्किल है किसमें क्या हो सकता है क्योंकि पोट्रोन की खोज रदर पोड ने किया था और कहीं कहीं पे तो गोल्ड स्चीन है तो आप गोल्ड स्चीन भी कर सकते हैं निम्न में से कौन सा तत्व रेडियो एक्टिव है इन में से कौन सा तत्व है जो रेडियो एक्टिव है आपको बताना है देखे इसका सही जो एंसर है ओगा ओप्सन बी यूरेनियम यूरेनियम एक radioactive होगा क्योंकि इसका प्रमानु कर्मांक 92 है बानवे है इसका प्रमानु कर्मांक और इसका प्रमानु 94 है तीक है हाँ बिल्कुल सही बानवे ही होगा इसलिए ये यह आप आप निमने मैं से कौन नवकिये सनलेन उरजा का मुख्यस रोथ है नवकिये सललेन उर्जा का इनमें से कौन सोर्स है यह आपको बताना है देखिए इसका से एंसर है हाइड्रोजन हाइड्रोजन बम उर्जा की विशाल मातरा का मुखे कारण होता है और इसमें डिटेरियम और टाइटेनियम नविको का सललेन होता है U-235 निवन में से किस स्रिंखला का सदस्ते है U-235 इन में से किस सीरीज का स्रिंखला का सदस्ते है ये वताना है देखे इसका सही जो एंसर होगा होगा Option C uranium स्रिंखला उके? uranium परमानू रियक्टर में नियंतरन छड़ के रूप में किस का प्रियोग किया जाता है बहुत ही अच्छा प्रस्न है और इस तरह का प्रस्न हमेशा पूछे जाते है देखे इसका से इंसर है Option D Boron नवकिये विखंडन की अभी किरिया के दौरान स्रिंखला अभी किरिया को नियंतरित करने के लिए Boron या Cadmium इसको Cadmium भी कहा जाता है Boron या Cadmium की छड़ों को Neutron और सोसक के रूप में प्रियोग किया जाता है A, E3, O4 में A, VE की ऑक्सीकरन अवस्ता होगी यहाँ पर आपको Calculation करना है और इसका Answer क्या होगा देखिए इसका सही जो Answer होगा Option D 8 upon 3 थोड़ा सा आपको मैं करके बताता हूँ आपको माल लेना है कि ऑक्सीकरन संख्या जो है A, VE का A, VE का ऑक्सीकरन संख्या X है ठीक है तो यहाँ पर जो Equation बनेगा इकोल टू जीरो तो यहाँ पर X बराबर हो जाएगा 8 upon 3 यह हो जाएगा इसका Answer H2O2 में Oxygen की Oxygen अवस्था क्या होगी H2O2 में Oxygen की Oxygen अवस्था क्या होगी देखिए इसका से Answer है Option B माइनस 1 होगी माइनस 1 Potassium Permagnet का प्रयोग प्यजल के सुधी करन के लिए किया जाता है क्योंकि Potassium Permagnet इसका प्रयोग प्यजल के सुधी करन के लिए किया जाता है देखिए इसका Sensor है यह एक Oxygen कारक है निम्न में से कौन सा तत्व सभी अमलों में पाया जाता है सभी अमलों में acid में कौन सा तत्व है जो पाया जाता है तो सभी अमलों में पाया जाता है hydrogen option A इसका सही answer होगा hydrogen lead battery में परयोग होने वाल अमल है lead battery में इनमें से कौन सा अमल परयोग में लाया जाता है तो इसमें आता है H2SO4 sulfuric acid या sulfuric अमल इसको कहा जाता है H2SO4 hydroxyl sumo yukth carbonic अमल कौन सा है hydroxyl sumo yukth carbonic अमल इनमें से कौन सा है देखे इसका sensor option B carbolic aml carbolic aml देखे इसको जो है carbolic aml को एक और नाम से जाना जाता है phenol phenol नाम से भी इसको जाना जाता है सांद्र HNO3 अमल को निमन में से किस धातु के पात्र में रखा जाता है तो इसको रखा जाता है aluminum में aluminum धातु के सांद्र HNO3 को रखा जाता है aluminum धातु के jar में रखा जाता है पात्र में रखा जाता है नेक्स्ट है निम्बू का खट्टा स्वाद निम्ड में से किस अमल की उपस्तिति के कारण होता है निम्बू का खट्टा स्वाद इन में से किस अमल के कारण एसिड के कारण होता है तो सीट्रीक एसिड या कहीं की पर साइट्रीक एसिड भी लिखा हुआ रहता है इसके करण निम्बू जो है वो खटा होता है pH पैमाने की सीमा होगी pH पैमाने का जो भैलू होता है वो कितना होता है तो देखे 0 से 7 होता है pH भैलू 0 से 7 अगर 7 से नीचे आता है तो वो acid होगा 0 से 14 होगा इसका sensor होगा तो ये था हमारा चोथा पार्ट जिसमें chemistry से कुछ महत्वपून MCQ सेलेक्ट किये गए है वीडियो अच्छा लगा हो तो like जरूर कर दीजेगा और दोस्तों के साथ इसे share भी कर दीजेगा और आप मुझे unacademy पे जरूर फॉलो किजेगा So thank you so much